नमस्ते। मैत्री बोध के परिवर्तन की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। हम हमेशा कुछ एपिसोड्स के बाद आपके प्रश्न लेते हैं और परिवर्तन को और गहराइयों के साथ समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि परिवर्तन जितना भी हम है ना अलग-अलग सिद्धांत सीखते हैं, सूत्र सीखते हैं, पर हमारे वास्तविक जीवन में जब कुछ चैलेंजेस आते हैं, कठिनाई आती है, तब उस वक्त पे इन सिद्धांतों को, इन सूत्रों को किस तरह से हम अमल में लेके आ पाएं और अपने जीवन को और सरल कर पाएं, यही हमारा प्रयास है आपके प्रश्नों को यहाँ पर लाके बात करना, उनके ऊपर समाधान देने का। हमारे एक व्यूअर है, उन्होंने एक प्रश्न पूछा है, उनका नाम हर्ष जी है और वो लगातार हमसे जुड़े हुए हैं। और वो प्रश्न ऐसा है कि उनके जो पड़ोस में रहते हैं उन्हें काफ़ी परेशान करते हैं, काफ़ी सालों से लगातार उन्हें परेशान करते जा रहे हैं। इन्होंने सब कुछ कर लिया, अपने उस समस्या को ठीक करने के लिए बात कर ली, सब कुछ कर लिया, पर जो समस्या चल रही है वो वैसे की वैसे ही है। अब उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करें। वो ये कहते हैं कि हम साधनाएं भी करते हैं, अपनी तरफ से कुछ ना कुछ करते भी हैं, प्रार्थनाएं करते हैं, पर फिर भी कुछ ठीक हुआ नहीं। तो ऐसे वक्त पे हमें क्या करना चाहिए, किस तरह से आगे बढ़ना चाहिए? तो आज मैं आपसे, ये शायद आपके सभी के जीवन में ऐसे ही कुछ होता होगा, व्यक्ति बदलते होंगे, कोई पड़ोस में है तो किसी के साथ घर में है, कहीं पर किसी के साथ अपने जहां पर आप काम करते हो वहां पर भी ऐसे लोग हो सकते हैं। तो इस वक्त क्या करना चाहिए, बहुत प्रैक्टिकली हम देखने की कोशिश करते हैं। अब आपके पास यहां पर दो विकल्प हैं। पहला विकल्प यह है कि आप जो भी समस्या है, जो भी कठिन परिस्थिति है, उसका सामना करें, और दूसरा आप उसे छोड़ दें, उससे आप अलग हो जाएं। जो भी परिस्थिति है, जो भी कठिन परिस्थिति है, उससे हम अपने आप को अलग कर दें। आप दोनों में से कुछ भी कर सकते हैं। अभी छोड़ देना या जो भी समस्या है गिव अप कर देना, सरेंडर कर देना, नहीं ठीक है मैं नहीं कर सकता, इसे सॉल्व ही नहीं कर सकता, तो उस सिचुएशन से दूर हो जाना। अभी इनके केस में ऐसा है कि उनके जो पड़ोस में रहते हैं वो उन्हें इतना परेशान करते हैं कि ये घर छोड़ के चले जाएं। अब यहाँ पर गिव अप करना, छोड़ देना मतलब क्या घर छोड़ के चले जाना हो।
तो ऐसे वक्त पे क्या करना चाहिए? तो ये आपके पास विकल्प तो है ही, आप छोड़ के भी जा सकते हैं। अब ये सुझाव अच्छा भी हो सकता है थोड़ा सा, है ना, अगर आप थोड़ी सी होशियारी लेकर आए तो ये जो निर्णय है ये भी अच्छा हो सकता है। क्योंकि कभी आप देखिए, सांप को न काटने के लिए आप कोई प्रशिक्षण नहीं दे सकते, बिच्छू को न काटने के लिए आप कोई प्रशिक्षण नहीं दे सकते। आपके रास्ते पर अगर सांप आता है सामने और आपके सामने वो खड़ा है, नाग खड़ा है, तो उस वक्त आप क्या कर रहे हैं? उसके पीछे पीछे भागे, उसे खेलने के लिए जाएं कि वो अगर आपके तरफ आता है तो आप वहां से दूर चले जाएं। ये होशियारी का निर्णय होता है। तो आप उस तरह से भी सोच सकते हैं कि अपने आप को दूर कर लेना। अब जब पहला विकल्प हमने सोचा था कि समस्या का सामना करना, आपके पास ये विकल्प भी है। अगर आपने ये निर्णय लिया कि नहीं, मैं वहां पर डट के रहूंगा और अपनी समस्या को वहीं पर मैं हल करूंगा, उसे ठीक करूंगा, तो इस विकल्प के साथ भी आप चल सकते हो। अब जब हम इस विकल्प के साथ चलते हैं तो आपके भीतर स्पष्ट हो कि आप क्या करना चाह रहे हो, आप किस लिए ये जो संघर्ष चल रहा है, ये जो लड़ाई है, ये किस लिए आप कर रहे हो। अगर आपके पास सत्य है, आपने अपनी तरफ से कुछ छेड़खानी नहीं की है, आप अपने सत्य के लिए खड़े हैं, तो आपको वहां पर खड़े होना ही होगा। पर आपको यह भी याद रखना होगा कि सत्य की लड़ाई लंबी दूरी तक चलती है, लंबे समय तक चलती है। तो अपने भीतर वो भी तैयारी करनी होगी कि यहाँ पर अच्छे और बुरे दोनों प्रकार के लोग होते हैं। आप अच्छे लोगों का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, आप सत्य के लिए खड़े हैं, तो आपको वहां पर निडरता के साथ खड़े होना होगा। क्योंकि आध्यात्मिक रास्ता आपको डराता नहीं है, आध्यात्मिक अवस्था आपको सामर्थ्यवान बनाती है, आपको डरपोक नहीं बनाती। आपके भीतर धैर्य आता है, शक्ति आती है और आप वहां पर खड़े होते हो अपनी समस्या को हल करने के लिए। तो आप अगर इस विकल्प के साथ चल रहे हैं तो आप डट के रहें, वहां पर अपनी बातों को ठीक से रखें, जो भी प्रकार से, जिस भी प्रकार से आप, जो भी आपको ठीक लगता है, उस सारे प्रकारों से आप उस व्यक्ति को समझाने की कोशिश कर सकते हो। देश चलता है संविधान के अनुसार। हमारा जो संविधान है आपको गलत काम करने के लिए सपोर्ट नहीं करता।
तो आपको सही के साथ, सत्य के साथ वहाँ पर खड़े होना है। आपके साथ सारे अच्छे लोग जुड़ जाएँगे, हम आपसे जुड़ जाएँगे और हम आपकी मदद करेंगे, सहायता करेंगे। अगर आपको फिर भी कुछ तकलीफ है, कुछ समस्या ठीक नहीं हो रही है, आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। सारी चीजें ठीक से आप आध्यात्मिक रास्तों के द्वारा सॉल्व कर सकते हैं, हल कर सकते हैं। आप चिंता करना छोड़ दें। आपकी जो भी समस्या है वो एक दिन ठीक होने वाली है, हल होने वाली है, उस समस्या का समाधान होने वाला है। यहाँ पर जो भी आप, आपके भीतर दुख है, वो दुख सुख में परिवर्तित होगा। आप विश्वास रखें और आगे बढ़ें। ये सभी के लिए है कि विश्वास रखें और आगे बढ़ें, भीतर धैर्य रखें, पेशेंस रखें कि सब कुछ ठीक होगा। हम सब इस परिवर्तन के अनुभव के साथ, अवस्था के साथ, सभी को, जितने भी हमारे पास आसपास लोग हैं, उन्हें उन सद्गुणों के साथ हम हमारे साथ आगे लेके चलें और सृष्टि को, हमारे देश को और अच्छी राह पर हम लेके जा पाएं। इस जवाब के ऊपर आप सभी सोचें और अपने जीवन में बदलाव लाने की कोशिश करें। हम अगले हफ्ते फिर से एक नए विचार के साथ मिलेंगे। आप सभी का धन्यवाद। आप सभी का मंगल हो, आप सभी का कल्याण हो। नमस्ते।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।